पत्तकार साथियों के साथ हुई है ये बिधान समा में ये परंपरा रही है कि पत्तकार और पत्तकारता से जुड़े जितने लोग हैं समय समय पर लॉबी में मिलते थी और जब कभी भी आंदोलन ये विपश्च को अपनी बात कहनी होती थी ति चौई चंसिंजी की प्रतिमा पर खड़े हो करके अपनी बात कह करके सदन में आते थी ये भारती जंता पाटी लोगतंत्र की हत्या समय धान की धजिया और जो प्रेस की आजादी है उसमें भी अंकुस लगा रही है ये बहुती निंदनी घड़ना है और दूसरी आज सुबह से लेकर के लगातार फोन आ हो रहा है जिसमें कानपुर देहाद के जिन परिवार के साथ घटना हुई मा बेटी जिनको जला दिया गया सरकार के परसाजन के इसारे पर बुल्डोजर चला जान चली गई उसके भाई का वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें कपड़े उतार दिये हैं और नंगा करकर के कर रही है अगर किसी के भाई को ख़ड़ा कर देंगे किसी के बेटा को खड़ा कर देंगे यह कहां का लोक तंत्र है आखरी जन्ता पारटी क्यों ऐसा कर रही है इंकी सरकार में अधिकारियों प्रक्स भाई जो बेटा जो पिता का पुत्र इस तरीके से अजन्न किया गया है ऐसे अधिकारियों के खिलाफ सरकार क्या कारवाई कर रही है जिन्होंने बुल्डोजर चलाया मा बेटी की जान ले ली उन वरिष्ट अधिकारियों के ऊपर क्या कारवाई कर रही है सरकार को इसका मेंतिय जी इन बातों को नहीं जानते हैं कि दुनिया में जब कोई पुलिस के मादे में अर्द नगन कर दिया जाएगा अगर पुलिस ये काम करने लगे अधिकारी ये नंगा करने लगे तो कहां से निवेश आएगा और निवेश आने की बड़ी बड़ी बातें जो सरकार कर रही है पहले सरकार को ये बताना चाहिए कानपूर दिहात में कानपूर में या पूरे उत्तबदेश में कौन सा निवेश ये सरकार लेकर के आई है सरकार ये बताए निवेश कौन सा लेकर के आई है ABP गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी